हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अंकित। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग यहाँ पे स्टार्ट कर चुके थे 2000+ question की सीरीज को, और आज आपके सामने जो हम लोग इसका पार्ट लेकर आए हैं वो हमारा पार्ट है 16 पार्ट। और अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं Quadratic Equation को, और इसका ऑलरेडी पहला पार्ट जो था, क्योंकि इसका हम सेकंड पार्ट लेकर आए हैं, इसका पहला पार्ट हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। और ये जो सीरीज हम लोग 2000+ question की लेकर चल रहे हैं, ये इसका 16 पार्ट जो आपके सामने लेकर आए हैं। इस पार्ट में भी हम लोग जैसे हर एक पार्ट में 10 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इस पार्ट में भी हम लोग 10 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को और देखते हैं कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने हम लेकर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और चलते हैं आज के सबसे पहले क्वेश्चन पे। आपके सामने स्क्रीन पे लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की इक्वेशन। देखिए, सबसे पहले तो आप एक बार इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि आप एक बार इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकें, जिससे कि आप इस तरह के क्वेश्चन अगर एग्जाम्स में आए तो उनको एक बार प्रैक्टिस जरूर कर लें। एग्जाम से पहले इन क्वेश्चन को अपने पास जब पीडीएफ के फॉर्म में रख लेंगे तो उससे एग्जाम से पहले एक बार एक प्रैक्टिस कर सकते हैं या एक बार देख सकते हैं कि इस तरह के क्वेश्चन सर ने किस तरीके से हमको बताए थे। अब चलिए चलते हैं इनके सोल्यूशन पे और एक एक करके इनके सोल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे लिखा हुआ है कि यदि समीकरण 1 - i समीकरण x² - ax + b का एक मूल हो तो बताइए कि b की वैल्यू क्या होगी। तो बहुत आसान है। देखिए, हमें पता है कि अगर किसी भी Quadratic Equation का रूट्स एक COMPLEX NUMBER है, ध्यान रखिएगा, कभी भी अगर एक Quadratic Equation का एक रूट जो है वो एक COMPLEX NUMBER है तो उसका जो दूसरा रूट होगा वो उसका कॉन्जुगेट होगा, हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे एक इसका रूट 1 - i है तो इसका दूसरा रूट इसका कॉन्जुगेट होगा, और कॉन्जुगेट बनाने के लिए हमने आपको पहले ही COMPLEX NUMBER में बताया है कि i की जगह केवल -i रखना होता है, ठीक है। तो इसका कॉन्जुगेट 1 प्लस i हो जाएगा, ठीक है। तो इसका जो दोनों रूट्स हैं, एक 1 - i है और एक 1 प्लस i है, आपके सामने आ चुका है, ठीक है। अब हमें इक्वेशन बनानी है, तो अगर हमारे पास दो रूट्स होते हैं तो हम लोग Quadratic Equation बहुत आसानी से बना सकते हैं। आप सभी ने पढ़ा होगा x² और इसके बाद ब्रैकेट में हम लोग लिखते हैं sum of roots plus product of roots. तो सम ऑफ रूट्स अगर निकालते हैं तो आई से आई कट जाएगा, यहाँ पे 2 आ जाएगा। फिर प्रोडक्ट ऑफ रूट्स निकालते हैं तो 1 - i 1 plus i आएगा, जिसको हम लोग मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो 1 - i square हो जाएगा, जिसको हम लोग 2 लिख देंगे। तो इस तरीके से इक्वेशन को सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा x² minus का 2x plus 2। आपको कम वैल्यू निकालनी थी किसकी, b की। किसकी वैल्यू निकालनी है, p की। कंपेयर कराइए तो b की जगह कितना लिखा हुआ है, b की जगह लिखा हुआ है 2, सो आंसर is 2। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जो डी है वो आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगर इसमें आपसे ए की वैल्यू पूछी जाती तो भी वो अभी आपकी क्या हो जाती, 2 ही होती, और बी की वैल्यू भी हमारी 2 ही आई है। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका 2 होगा, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ।
इसको इरेज कर देते हैं। सभी को क्लियर हो गया होगा जो भी क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है, ठीक है। और वो लोग जो भी इस हमें अनअकैडमी पर फॉलो नहीं कर पाए, अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं, जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उन वीडियोस का जो हमें अनअकैडमी पर आपको प्रोवाइड किए हैं। और ऑलरेडी अनअकैडमी पर हम लोग एक क्रैश कोर्स की सीरीज स्टार्ट कर चुके हैं 2020 में जो एग्जाम होने वाला है Navy SSR, उन सभी के लिए, तो जाकर वहाँ भी हमारे वीडियोस आप देख सकते हैं। ऑलरेडी उसको 11 पार्ट हम वहाँ पर प्रोवाइड कर चुके हैं और यहाँ तो हम लोग की सीरीज चल ही रही है। चलिए देखते हैं। अब अगर हम बात करें इस क्वेश्चन की, तो आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर सेकंड कि if equation x square minus p x plus 8 is equal to 0 के मूलों का अंतर जो है वो 2 है, तब p का मान क्या होगा। अब देखिए इसके दो मूल होंगे अल्फा और बीटा, उनका जो डिफरेंस दिया गया है alpha minus beta that is 1, तो आपको बताना है कि सॉरी 2 दिया हुआ है, तो आपको बताना है p की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए alpha minus beta is equal to 2 दिया हुआ है, ठीक है। अगर हम दोनों साइड स्क्वायर कर दें तो यहाँ आ जाएगा अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर, ठीक है, is equal to, या आप इसको छोड़िए अभी थोड़ी देर के लिए, ठीक है। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा अल्फा माइनस बीटा का whole square is equal to alpha plus beta का होल स्क्वायर माइनस का 4 अल्फा बीटा। क्लियर है। बस आप इसका यूज करिए, इसकी वैल्यू 2 यहाँ रख दीजिए तो 4 आ जाएगा। अल्फा प्लस बीटा आप यहाँ से निकाल सकते हैं, अल्फा प्लस बीटा माइनस का बी अपॉन ए होगा, क्योंकि सम ऑफ रूट्स निकालना है। आपको मैंने कल भी बताया था कि सम ऑफ रूट्स होता है माइनस का बी अपॉन ए, तो बी आपका पी है और ए आपका 1 है, तो यहाँ पे आ जाएगा पी स्क्वायर माइनस का 4 alpha into beta c upon a, तो सी 8 है और अपॉन में ए 1 है, तो यहाँ आ जाएगा 8, तो p square is equal to आ जाएगा 32 और प्लस 4 36, तो p square is equal to 36 हो जाएगा, तो पी की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस 6। इस क्वेश्चन का answer option number C plus minus 6 आपका राइट आंसर बन जाएगा। क्लियर है सभी को? तो इस क्वेश्चन का आंसर प्लस माइनस 6 आपका राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। इसका answer option number C plus minus 6 होगा। देखिए अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि equation 2x² plus 3 bracket में लैम्डा माइनस 2x लिखा हुआ है plus lambda plus 4 is equal to 0 के मूल परिमाण में समान है परंतु चिन्ह में विपरीत है। इसका मतलब समझ रहे हैं, यानी कि अगर एक रूट हमारा अल्फा है तो दूसरा भी दो अल्फा होगा, लेकिन चिन्ह में डिफरेंस होगा, मतलब एक रूट अगर 2 है तो दूसरा -2 होगा। क्लियर है? मतलब परिमाण तो सेम है लेकिन जो चिन्ह है वो विपरीत है, ये कहने का मतलब है, ठीक है। तो अगर एक अल्फा है और दूसरा माइनस अल्फा है तो हम लोग निकालते हैं सम ऑफ रूट्स, यानी कि अल्फा प्लस अल्फा माइनस का बी अपॉन है, तो माइनस बी ये हमारा होगा, तो माइनस का बी यानी कि 3 लैम्डा माइनस 2 अपॉन ए, ए आपका 2 लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये इक्वल टू में 0 होगा तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का 3/2 लैम्डा माइनस 2 ये इक्वल टू 0 हो जाएगा। तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे lambda minus 2 is equal to 0, so lambda is equal to 2। इस क्वेश्चन का आंसर आपको लैम्डा is equal to 2 मिल जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का answer option number B lambda is equal to 2 आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी लोगों को? क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, बस छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है बस। क्वेश्चन को बहुत आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा। आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर 4। चलिए देखते हैं इसको कैसे करना है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम में पूछा भी गया है। तो चलिए देखते हैं कैसे करना है। इस क्वेश्चन को इरेज कर देते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 को। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 3 आपका लिखा, फोर्थ लिखा हुआ है यहाँ पे कि p minus q x square plus q minus r x plus r minus p is equal to 0 के मूल क्या होंगे। तो ध्यान रखिएगा, मैं आपको बता दूं बहुत आसान एक ट्रिक होती है, बस उसको याद रखना है कि कभी भी अगर a x square plus b x plus c बराबर 0, a x square plus b x plus c बराबर 0 के फॉर्म में अगर आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे दी जाती है और ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन में अगर आप a plus b plus c का मान 0 देखते हैं, अगर ये इक्वेशन दे दी जाए और आप a plus b plus c का मान निकालें और उसका मान इसके लिए क्या आ जाए, 0 आ जाए। क्या आ जाए बेटा, इसके लिए a plus b plus c का मान आपका 0 आ जाए, तो ऐसे केस में क्या होता है, a plus b plus c का मान 0 मिलने से आपके इसके दो रूट्स होते हैं वो निकालना बहुत आसान हो जाता है। उसका एक रूट हमेशा 1 होगा और जो दूसरा रूट होगा वो आपका होगा c upon ए। क्लियर है, वो आपका क्या होगा, c upon ए। तो इस इक्वेशन में रूट्स कितना आसान हो गया निकालना, क्योंकि अगर हम इसको और इसको और इसको ऐड कर लेते हैं तो p से p ये कट जाएगा, q से ये q cut जाएगा और r से ये r cut जाएगा, तो a plus b plus c की वैल्यू आपको 0 मिल जाएगी। इसलिए इसका जो एक रूट होगा वो आपका 1 हो गया और दूसरा रूट जो होगा वो c upon ए है, तो c आपका r minus P है और a upon a दिया गया है p minus Q, तो r minus p upon p minus q इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। ये ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है। क्लियर है? तो ये अभी हम लोगों ने देखे अपने फर्स्ट 5 क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कुछ और क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने नेक्स्ट 4 क्वेश्चन जो आपके सामने स्क्रीन पे लिखे हुए हैं। आप एक बार इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं जिससे कि आप इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकें। और इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे और देखते हैं इन क्वेश्चंस को जो आपके सामने लिखे हुए हैं, इनको हम लोग कैसे शॉर्टेस्ट वे से कर सकते हैं, सबसे सिंपल वे से किस तरीके से कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि समीकरण x square minus 5 mod x plus 6 is equal to 0 के हलों की संख्या क्या। अब देखिए इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो आपको इस फॉर्म में भी मिल सकता है कि जहाँ पे ये एक्स स्क्वायर लिखा है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर ना लिखकर हम मॉड एक्स स्क्वायर लिख दें, दोनों का मतलब एक ही, क्योंकि x पे स्क्वायर लगा दीजिए, मॉड पे मॉड पे स्क्वायर लगा दीजिए, दोनों में कोई भी अंतर यहाँ पे नहीं होगी। दोनों का मतलब यहाँ पे है कि हमारी जो वैल्यू है वो आपकी पॉजिटिव होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब हमें यहाँ पे इसकी वैल्यू फाइंड आउट, इसमें बताना है कि इसके हलों की संख्या क्या होगी, इसके ओवरऑल कितने सोल्यूशन होंगे। तो चलिए देखते हैं, अगर हम इस इक्वेशन को थोड़ी देर के लिए मान लें कि मॉड एक्स नहीं है, ये एक्स है, तो हम लोग इसके जो सोल्यूशन निकालेंगे तो हमें मॉड एक्स की दो वैल्यूज मिलेंगी, ठीक है। कितनी वैल्यू मिलेंगी, मॉड एक्स की दो वैल्यू मिलेंगी। एक मॉड एक्स इक्वल टू हमें 2 प्लस का 2 मिलेगा और एक mod x is equal to हमको मिलेगा प्लस का 3। क्लियर है। और हमें पता है मॉड एक्स दो वैल्यू रखता है, एक प्लस वैल्यू रखता है, एक माइनस वैल्यू रखता है। तो इस कंडीशन पे इसके भी दो रूट्स होंगे और इसके भी दो रूट्स होंगे, इसलिए ओवरऑल जो सोल्यूशन मिलेंगे वो हमको 4 मिलेंगे। यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नहीं समझ में आया, क्लियर है। चलिए देखिए एक बार और समझ लीजिए, आपको बता देता हूँ। इसके आप सोल्यूशन निकालिए। मॉड एक्स की वैल्यू +2 आएगी और मॉड एक्स की वैल्यू +3 आएगी, और मॉड एक्स का मतलब होता है उसकी दो वैल्यूज होंगी। तो ऐसे केस में एक वैल्यू इसकी +2 आएगी और दूसरी -2 होगी। तो इसमें यहाँ पे इसके दो रूट्स हुए और दोनों ही दोनों रियल हैं आपके। और यहाँ पे देखें तो +3 और एक -3 मिलेगी, तो यहाँ पे x की वैल्यू +3 और -3 मिलेगा, और जबकि यहाँ पे x की वैल्यू मिलेगी आपको -2 और 2। तो इस तरीके से इसके चार सोल्यूशन होंगे। सपोज करिए यहाँ पे मॉड एक्स की वैल्यू निकालते हो -2 आ जाती है, तो ऐसे केस में वो हम रूट्स ना लेते, क्योंकि मॉड की वैल्यू कभी निगेटिव नहीं हो सकती है। एक्स की वैल्यू निगेटिव हो सकती है लेकिन मॉड एक्स की वैल्यू कभी निगेटिव नहीं हो सकती, इसलिए यहाँ मॉड हमेशा पॉजिटिव ही आना चाहिए। अगर वो निगेटिव आ रहा है तो इसका मतलब है वो वैल्यूज काल्पनिक है, उनको हम इस सोल्यूशन में काउंट नहीं करेंगे। फिलहाल इसका आंसर जो है वो आपका 4 होगा। और भी इस पर क्वेश्चन हम लेंगे जिसपे दो रूट्स या एक भी रूट्स नहीं होंगे, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में ये चीज़ आ पाए। तो इस क्वेश्चन का आंसर फिलहाल अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका 4 होगा, यानी इसके 4 सोल्यूशन होंगे और इस क्वेश्चन का आंसर यही आपका राइट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसको इरेज कर देते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 6 लिखा हुआ है कि अल्फा एंड बीटा इस समीकरण x² minus a bracket में x plus 1 minus b बराबर 0 के मूल हैं, तो अल्फा प्लस 1 और बीटा प्लस 1 की वैल्यू क्या होगी। चलिए देखिए, अगर हम इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपको मिल जाएगा अल्फा बीटा प्लस, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा बीटा, और फिर 1 का करेंगे तो अल्फा और प्लस 1, तो alpha beta, alpha plus beta और प्लस 1। अब देखिए हम लोग क्या कर देते हैं, पहले तो इक्वेशन को क्वाड्रेटिक फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए ax plus 1 लिखा है, तो इसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे तो माइनस का ax आ जाएगा और ये माइनस ए इसमें से कॉमन मिल जाएगा a plus B, इस तरीके से। अब अगर हम इक्वेशन के रूट निकालते हैं अल्फा बीटा, तो वो होता है c upon a, c की value minus a plus b है, तो ये ऐसी यहाँ पे आ जाएगी Plus alpha plus beta निकालेंगे तो c minus b upon a होगा, तो माइनस और माइनस वो प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका ए आ जाएगा और ये आ गया आपका प्लस 1। अब देखिए अगर हम लोग माइनस ए से सी को कैंसिल कर देते हैं तो आपको रूट जो आपको जो इसकी वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 1 माइनस बी। यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर आपका सी सही है। चलिए एक बार और समझ लेते हैं हम लोग। देखिए अल्फा बीटा लिखा हुआ है, अल्फा प्लस बीटा प्लस 1 कैसे आया मैं आपको बता देता हूँ। हमने इसका मल्टीप्लिकेशन किया तो अल्फा बीटा, बीटा और अल्फा और यहाँ पे आ जाएगा प्लस का 1, तो alpha beta, beta plus alpha plus 1। इसके बाद हम लोग यहाँ पे अगर ढंग से समझने का प्रयास करें तो यहाँ पे अल्फा और बीटा की वैल्यू निकालते हैं तो सी अपॉन ए होगी, सी की वैल्यू आपको दी गई यहाँ पे माइनस का अल्फा ए प्लस बी, वो हम लोगों ने यहाँ पे पुट कर दी। इसके बाद अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे, माइनस का बी अपॉन ए, तो माइनस का बी माइनस का ए माइनस और वो माइनस प्लस हो जाएगा, अपॉन में यहाँ पे देखिए इसके साथ कोएफिशिएंट कोई है नहीं तो यहाँ पे ए ही आएगा और प्लस 1 ये ए इस माइनस से कैंसिल हो जाएगा, वैल्यू आपको मिल जाएगी 1 माइनस बी। यही इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर बन जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका 1 माइनस बी होगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपको किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, इसको इरेज कर देते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 7 है हमारा, लिखा हुआ है कि यदि अल्फा और बीटा समीकरण x² minus 4x plus 1 बराबर 0 के मूल हैं तो आप ये बताइए कि alpha cube plus beta cube की वैल्यू क्या होगी। चलिए ये देखते हैं कि alpha cube plus beta cube की वैल्यू हम लोग कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो हम लोग यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, हम लोग अल्फा प्लस बीटा निकाल सकते हैं जो कि माइनस का बी अपॉन ए होता है, इसलिए आपको यहाँ से वैल्यू 4 मिल जाएगी क्योंकि माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा और ए आपका यहाँ पे कुछ है नहीं, 1 है। फिर अल्फा इंटू बीटा निकालते हैं जो कि आपका सी अपॉन ए होगा, जो कि आपको 1 मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पे सी ए है और ए यहाँ पे 1 दिया हुआ है। Alpha cube plus beta cube निकालना है तो a cube plus b cube का फॉर्मूला न लगा के हम अल्फा प्लस बीटा का होल क्यूब लगाते हैं तो वो आपका हो जाएगा a cube alpha cube plus beta cube is equal to alpha plus beta का होल क्यूब माइनस का 3 अल्फा बीटा और ब्रैकेट में अल्फा प्लस बीटा। ठीक है, अल्फा प्लस बीटा की जगह 4 रखेंगे, 4 का क्यूब आपका 64 हो जाएगा, माइनस का 3 अल्फा बीटा 1 हो जाएगा और अल्फा प्लस बीटा आपका 4 हो जाएगा। तो 64 माइनस 12 is equal to आपको मिल जाएगा 52। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको 52 मिलेगा, ऑप्शन नंबर बी आपका 52 दिया हुआ है, तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। क्लियर है सभी को? इतनी चीज़ें आप लोग समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी कि अपने क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 7 था जो हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, इसको इरेज कर देते हैं, आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि find the maximum value of 5 plus 4x minus 4x square. तो देखिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप quadratic equation की बात करें तो quadratic equation हमारे पास a x square plus b x plus c जो कि एक स्टैंडर्ड फॉर्म होती है और इसकी दो वैल्यूज होती हैं। जाहिर सी बात है एक इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी और एक इसकी मिनिमम वैल्यू होगी। इसकी मिनिमम वैल्यू तब होती है जब आपका a 0 से बड़ा हो और मैक्सिमम वैल्यू तब होती है जब a 0 से छोटा हो। दोनों ही एक ही फॉर्मूले से निकाली जाती हैं और वो फॉर्मूला होता है c minus का b square upon 4a। ये आपको ध्यान रखना है, क्लियर है। ध्यान रखिएगा a अगर लेस देन 0 है तो उस कंडीशन पे इसकी जो वैल्यू है वो मैक्सिमम होगी, अदरवाइज इसकी वैल्यू a अगर ग्रेटर देन 0 है तो मिनिमम होगी। अब जैसे यहाँ बात करें तो a हमारा -4 लिखा है, वो आपका लेस देन 0 है, इसलिए इसकी हम लोग मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं। तो मैक्सिमम वैल्यू इसी से निकालेंगे, c आपका 5 है, माइनस का b, b आपका 4 हो गया, 4 का स्क्वायर 16, 4a, a की वैल्यू -4 है तो -4 ऐसे ही रखेंगे, प्लस हो जाएगा और यहाँ 4 आ जाएगा, कैंसिल करेंगे तो 1 हो जाएगा, तो 5 प्लस 1 आपको 6 मिल जाएगा। तो 6 इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि इस quadratic equation की जो मैक्सिमम वैल्यू निकल कर आएगी वो आपकी 6 होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आपके राइट आंसर होगा। तो ये तो हमारे अभी कुछ क्वेश्चन और देखने हैं अभी हम लोगों को, कि हम लोगों ने भी 8 क्वेश्चन देखे हैं और हर एक पार्ट में लोग देखते हैं 10 क्वेश्चन। तो चलिए दो क्वेश्चन जो बाकी हैं उनको भी देख लेते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने जो दो क्वेश्चन रह गए हैं उनको भी देख लेते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि हर एक वीडियो में लोग 10 क्वेश्चन अभी तक डिस्कस कर रहे हैं, तो उनको डिस्कस करेंगे और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे और आज की इस वीडियो का एंड करेंगे और फिर हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं इन दोनों क्वेश्चन का सोल्यूशन देखना। सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10 को। आपके सामने लिखा हुआ है कि यदि अल्फा और बीटा समीकरण x square minus का ब्रैकेट में लिखा 1 plus n square plus x plus 1/2 1 plus n square plus n की पावर 4 बराबर 0 के मूल हैं, तो आपको ये बताना है कि alpha square plus beta square की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए अगर आपको quadratic equation दी जाती है और आपसे अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा के फॉर्म में कुछ इक्वेशंस की वैल्यू निकालनी होती है, तो आप जो है इस इक्वेशन से केवल दो ही वैल्यू निकाल सकते हैं और एक वैल्यू आप निकाल सकते हैं अल्फा प्लस बीटा की, माइनस का बी अपॉन ए, इसलिए वो आ जाएगा आपका 1 प्लस एन स्क्वायर, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, माइनस का बी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ए आपका यहाँ पे 1 लिखा हुआ है। अल्फा इंटू बीटा होता है प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, यानी कि सी अपॉन ए, तो 1/2 1 प्लस एन स्क्वायर plus n की पावर 4। क्लियर है। हमें निकालना है alpha square plus beta square, और अगर हम इसको ये लिखना चाहें तो alpha square plus beta square को लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस का 2 अल्फा बीटा, और अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू यहाँ पे लिखी है 1 प्लस एन का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ये वैल्यू दी गई है यहाँ पे, माइनस का 2 अल्फा बीटा, अल्फा बीटा की वैल्यू आप देख सकते हैं लिखी है 1 प्लस एन स्क्वायर plus n की पावर 4। यहाँ पे देखिए जैसे ही हम इसको सॉल्व करते हैं ये 2 से 2 कट जाएगा, होल स्क्वायर आ जाएगा 1 प्लस एन की स्क्वायर 4 प्लस 2n square minus का 1 माइनस एन स्क्वायर और माइनस एन की पावर 4। ये 1 इससे कट जाएगा, एन की पावर 4 इससे कट जाएगा, 2n square से एक एन स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, आपको मिलेगा एन स्क्वायर और यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका एन स्क्वायर हो गया। यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर। एक बार देख सकते हैं आप, अच्छे से चेक कर लीजिए एक बार, कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपका रिप्लाई जरूर करेंगे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी कि अपने क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ, और उसको देखते हैं कि कैसे उस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। इसको इरेज कर देते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने लिखा हुआ है कि यदि समीकरण x square plus p x plus q is equal to 0 और equation x square plus q x plus p is equal to 0 का एक मूल जो है वो उभयनिष्ठ है। वन रूट जो है वो इन दोनों में कॉमन है, मतलब एक रूट जो ऐसा है वो इसको भी सेटिस्फाई करता है और इसको भी सेटिस्फाई करता है। ठीक है, तो आपको बताना है कि p plus q plus 1 की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, हम ये मान लेते हैं कि एक रूट जो दोनों में कॉमन है वो x है, यानी कि इसका जो एक रूट है वो x है और वो x हमने दोनों इक्वेशन में रख दिया तो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा वो। अब हम इन दोनों को सॉल्व कर लें और x की वैल्यू निकाल दें तो हमें x की वो वैल्यू मिल जाएगी जो दोनों में कॉमन होगा, यानी कि वो रूट मिल जाएगा जो दोनों में कॉमन होगा। तो हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, इस वाले इक्वेशन को इससे माइनस कर लेते हैं तो देखिए आपको मिल जाएगा x square plus p x plus q लिखा हुआ है। हम डायरेक्टली माइनस कर लेते हैं तो एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, इसको इससे माइनस करेंगे तो आ जाएगा पी एक्स माइनस का क्यू एक्स। ठीक है, इसको इससे माइनस करेंगे तो आ जाएगा प्लस का q minus p is equal to 0। यहाँ से देखिए आपको x common मिल जाएगा तो ब्रैकेट में बचेगा p minus Q. Okay, कितना बचेगा, p minus Q आपका बच जाएगा, प्लस यहाँ पे अगर हम इसको उस साइड ले जाते हैं तो ये फिर से p minus Q बच जाएगा, तो p minus q p minus q cancel हो जाएगा, तो आपको x की वैल्यू जो मिल जाएगी वो मिल जाएगी 1। यानी कि 1 एक ऐसी वैल्यू है, यानी कि 1 इन दोनों इक्वेशन का एक ऐसा रूट है जो दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, इसका मतलब है वो इनका कॉमन रूट है। क्लियर है? तो अगर ये इनका कॉमन रूट है तो हम इन दोनों इक्वेशन में रख सकते हैं, क्योंकि दोनों इक्वेशंस में अगर ये कॉमन रूट है तो इन दोनों इक्वेशन को ये समीकरण, ये जो रूट है ये सेटिस्फाई करेगा। क्लियर है? तो हम लोग इनमें से किसी भी इक्वेशन में ये वैल्यू उठा के रख सकते हैं। अगर हम पहले वाले इक्वेशन में रखते हैं तो हमको रिलेशन मिल जाएगा 1 plus p plus q is equal to 0, और सेकंड वाले में भी रखते हैं तो भी यही कंडीशन हमको मिलेगी। और हमसे वैल्यू पूछी गई है 1 प्लस पी प्लस क्यू की, जो कि हमको 0 मिल रही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर ए यानी कि 0 बिल्कुल राइट आंसर आपका बन जाएगा। तो आज आपने देखा कि हम लोगों ने फिर से अपने इस वीडियो में फिर से 10 क्वेश्चन डिस्कस किए, जैसा कि हम लोग हर एक पार्ट में डिस्कस करते हैं। ये वीडियोस आपको कैसे लग रहे हैं आप ज़रूर हमें बताइए। और वो लोग जब भी हमें अनअकैडमी पर फॉलो नहीं कर पाए, अनअकैडमी पर जाकर फॉलो कर सकते हैं, हमारे वीडियोस देख सकते हैं। और वहाँ पर हम लोगों ने जो क्रैश कोर्स की सीरीज स्टार्ट की है आने वाले Airforce Navy SSR के एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और इस पर हम रेगुलर आपको वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं। एक दो वीडियोस वहाँ पे हम लोग रेगुलर दे रहे हैं और यहाँ पे भी हम लोग बहुत कोशिश करते हैं आपके सामने वीडियोस डेली के डेली प्रोवाइड करने की। तो चलिए आज की वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। बाकी।